हम बात करेंगे Guidance and counseling. Guidance क्या होती है और काउंसलिंग क्या होती है। जी हाँ दोस्तों, इसका पहले हम मीनिंग समझेंगे। हिंदी में इसको Guidance and counseling को क्या कहते हैं? मार्गदर्शन। Guidance का हिंदी वर्ड होता है मार्गदर्शन और काउंसलिंग का हिंदी वर्ड होता है परामर्श, ठीक है ना। तो ये Guidance और काउंसलिंग को हम डिस्कस करेंगे, इसकी मीनिंग को समझेंगे, नेचर को समझेंगे, स्कोप, आखिर जरूरत क्यों है guidance and counselling in education में। जी हाँ दोस्तों, इन सारे कंसेप्ट को समझने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि पूरी कंसेप्ट आपको समझ में आ जाए। ये वीडियो उन सारे स्टूडेंट्स के लिए जो B.Ed कर रहे हैं या D.EL.ED कर रहे हैं, चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी से कर रहे हो, आप ये वीडियो देखने के बाद आपकी कंप्लीट नोट्स तैयार हो जाएगी और आपको समझ में आ जाएगी। मैं यहाँ पर complete and to the point notes P D F format में भी प्रोवाइड कर रहा हूँ, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका रहेगा। जी हाँ दोस्तों, welcome to my YouTube channel Educo Classes. My name is Manish और आप देख रहे हैं Educo Classes को। आप सभी को बहुत बहुत thank you इस चैनल के साथ जुड़ने के लिए। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद जो बेल आइकन है ना उसे प्रेस कर लीजिए ताकि हमारा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आपकी प्रिपरेशन और भी अच्छी डायरेक्शन में मूव हो। तो आज हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं Guidance and counseling, ठीक है ना दोस्तों। Guidance and counseling की एग्जैक्ट मीनिंग पर पहुंचने से पहले हम जानते हैं, इसके कुछ Introduction जानते हैं कि Guidance and counseling क्यों ज़रूरी है हमारे एजुकेशन सिस्टम में। हमारे जब हम लोग किसी चीज़ की तैयारी करते हैं, चाहे एकेडमिक से रिलेटेड हो या कंपटीशन से रिलेटेड हो, किसी भी चीज़ की प्रिपरेशन करते हैं तो हमें Guidance और काउंसलिंग की ज़रूरत होती है। साथ ही साथ हमारे जो लाइफ होती है, रियल लाइफ, रियल ज़िंदगी, एकेडमिक से हटकर अगर जो ज़िंदगी होती है उसमें भी Guidance की ज़रूरत होती है। तो आखिर है क्या ये मार्गदर्शन, कौन करेगा हमें मार्गदर्शन, इन सारे टॉपिक एलिमेंट को डिस्कस करेंगे। तो Guidance और काउंसलिंग जो है दोस्तों, ये सिग्निफिकेंट रोल करता है एजुकेशन में। किस फील्ड में? एजुकेशन फील्ड में, क्योंकि जनरली हम एजुकेशन फील्ड को ही बात करेंगे। Guidance जो है एक सिंपल टर्म्स है जो हमें असिस्ट करता है, जो हमें हेल्प करता है। हमें अगर किसी भी पर्सन को ज़रूरत है, हेल्प की ज़रूरत है, उसे मतलब सहायता की ज़रूरत है, तो Guidance बहुत ही ज़रूरी होती है, ठीक है ना। तो आपको मैं बता, और काउंसलिंग की बात करें, परामर्श, तो काउंसलिंग बहुत सारे आ, देखा जाता है कि आप सिटी में रहते हैं, मेट्रो टाउन में रहते हैं, तो वहाँ पर बहुत सारे काउंसलर होते हैं। एक्चुअली ये प्रोफेशनल होता है, प्रोफेशनल सर्विस होती है जो हमें प्रोफेशनल होता है जो हमें सर्विस प्रोवाइड करती है, ठीक है ना। तो काउंसलिंग जो होता है एक काउंसलर के द्वारा परामर्श हमें मिलती है, जिसमें हम अपनी जो हम अपने लाइफ में प्रॉब्लम फेस कर रहे होते हैं उसको हम बताते हैं और उसकी सॉल्यूशन हमें रास्ता, एक वे हमें काउंसलर के द्वारा बताई जाती है, हमें हेल्प की जाती है। तो counselling is considered to be integral and central part of guidance. तो काउंसलिंग जो है दोस्तों वो आपका Guidance का ही सेंट्रल पार्ट है, इंटीग्रल पार्ट है। इंटीग्रल का मतलब आंतरिक पार्ट है, आंतरिक भाग है किसका, गाइडेंस का, ठीक है ना। तो गाइडेंस और काउंसलिंग जो है एक इंटीग्रल पार्ट हो गया किसका, एजुकेशन का। तो काउंसलिंग किसका पार्ट हो गया, गाइडेंस का पार्ट हो गया, इंटीग्रल पार्ट ऑफ गाइडेंस। और गाइडेंस और काउंसलिंग जो हो गया दोस्तों वो किसका पार्ट हो गया, एजुकेशन का। क्योंकि क्योंकि पता है आपको एजुकेशन, आप एजुकेशन अगर अच्छे से एजुकेशन एडुकेट होते हो तो आप पूरे ग्लोबल से कनेक्ट कर हो कनेक्ट होते हो, आप पूरी कम्युनिकेट करते हो एक देश से एक देश से दूसरे देश से के साथ, एक पर्सन से दूसरे पर्सन के साथ, है ना। आप changing face of the education अपनी प्रॉब्लम को शेयर करते हैं, दूसरे इथिक्स को अडॉप्ट करते हैं, इथिक्स को शेयर करते हैं, है ना। बहुत सारे कल्चर्स को हम लोग क्या करते हैं, शेयर करते हैं, उसको बहुत सारे कल्चर्स को हम अडॉप्ट करते हैं, ये सारी चीज़ें होते हैं। तो guidance and counselling are essential at educational as well as vocational level for all student. समझ में, सारे विद्यार्थियों के लिए गाइडेंस और काउंसलिंग जो होता है एजुकेशन लेवल पर जरूरी होती है दोस्तों, ठीक है ना, ताकि वो अपने लाइफ में, अपनी कैरियर में एक अच्छा, एक अपनी चूज कर सके, सही टाइम पर सही कैरियर को क्या कर सके, चूज कर सके, राइट कोर्स चूज कर सके, सही डायरेक्शन में वो जा सके, है ना, उनकी जो नीड है वो फुलफिल हो सके, ठीक है ना। इसलिए गाइडेंस एंड काउंसलिंग जरूरी होती है। Guidance and counselling individual base पर भी क्या करता है, सपोर्ट करता है, उसके पर्सनल लाइफ से रिलेटेड, उनके पर्सनल लाइफ में जो प्रॉब्लम होता है उसको भी सही करने में गाइडेंस एंड काउंसलिंग जो होता है, परामर्श और मार्गदर्शन काफ़ी ज़्यादा असिस्ट होती है, सपोर्टिव होती है। इमोशनल, एजुकेशनल और ऑक्यूपेशनल इन्वायरमेंट को भी सही करने में, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है इन सारी चीज़ों में, आपकी इमोशन कंट्रोल नहीं हो पा रही है, आप कैसे इमोशन को सही टाइम पर सही जगह पर यूज करेंगे, इन सारी चीज़ों को भी गाइडेंस एंड काउंसलिंग हमें हेल्प करता है आपको सही करने में, ठीक है। अब यहाँ पर डायरेक्ट हम आते हैं गाइडेंस की मीनिंग को डिस्कस करते हैं दो, दोस्तों, ठीक है ना, कि गाइडेंस का जो मीनिंग है वो क्या है और इसे किसे किसे कहते हैं, ठीक है ना, इसको समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। बने रहें। अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर कंप्लीट पीडीएफ फॉर्मेट में आपको मैं नोट्स प्रोवाइड करता हूँ ताकि सारे B.Ed, आप किसी भी यूनिवर्सिटी से B.Ed कर रहे हो, सारे के लिए इंपॉर्टेंट हो, ठीक है ना, और टू the point होता। आप इसको देख लेंगे तो आपको ज़्यादा इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है ना। आप इसे नोट डाउन भी कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और कॉपी में आप नोट नोट कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइडेंस उन सारे लोगों के लिए ज़रूरी है जिनको ज़रूरत है, नीड है, हेल्प की नीड है, है ना, चाहे इंडिविजुअली या फिर ग्रुप में या फैमिली मेम्बर्स। इंडिविजुअली किन की जरूर, जिसको भी ज़रूरत होती है वो गाइडेंस किसी से ले सकता है, काउंसलर के द्वारा हेल्प ले सकता है, है ना। तो यहाँ पर हम गाइडेंस की बात कर रहे हैं। अगर इसको हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं तो फैमिली मेम्बर्स में जो फैमिली का हेड होता है वो दूसरे मेम्बर्स को क्या करते हैं, क्या करते हैं, सपोर्ट करते हैं या गाइड करते हैं, है ना। जो सीनियर्स होते हैं हमारे घर में, दादाजी, दादी जी, नाना जी, नाना नानी जी, पापा, मम्मी, ये जो होते हैं हमारे, उनके अंदर एक्सपीरियंस होता है, मैच्योरिटी होती है, तो वो क्या करते हैं, हेल्प करते हैं, गाइड करते हैं उन सारे बच्चों को जो उनसे जूनियर होते हैं, चाहे उस फील्ड में जिस फील्ड से रिलेटेड है। सपोज कि एक बच्चा डॉक्टर बनना चाहता है, उसके फादर पहले से डॉक्टर है, तो वो अपने बच्चों को गाइड करेंगे, वो बच्चों को काउंसलर के एज अ काउंसलर वो क्या करेंगे, परामर्श देंगे, ठीक है ना। तो इस तरीके से वो क्या करेंगे, उनको मार्गदर्शन कर सकते हैं, गाइडेंस कर सकते हैं। तो गाइडेंस जो होता है पर्सनल जो पर्सन को जो उनकी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, है ना, प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, चाहे वो पर्सनल प्रॉब्लम हो, वोकेशनल हो, एजुकेशनल हो या एनी अदर प्रॉब्लम, जो भी प्रॉब्लम हो उसे सॉल्व किया जा सकता है। अगर हम बात करें मोजर और मोजर के द्वारा, मोजर और मोजर का डेफिनेशन के अगर हम बात करें तो इन्होंने बताया कि गाइडेंस एक ऐसी टर्म है जिसमें बहुत सारे मीनिंग्स होते हैं, ठीक है ना। Guidance is a term with many meanings. जो ये क्या करता है, it is a point of view, a group of service. ये एक पॉइंट उस एक सर्विस एक सर्विस को प्रोवाइड करता है, एज अ प्रोफेशनल भी ये काम करती है। A field of study which we should require to choose one of the emphasize service would predominated. तो इसमें ये कह रहा है कि गाइडेंस जो होता है जिसका बहुत सारे मीनिंग निकलती है, ये मतलब एक प्रकार का सर्विस, प्रोफेशनल सर्विस की ओर क्या करता है, पॉइंट करता है, और ये हेल्प करता है field of study which we should be required, जहाँ पर हमें आ, मतलब जरूर ज़रूरत होनी चाहिए to choose one of the emphasize service would be. कोई भी सर्विस को चूज करने के लिए, कोई भी चीज़ों को आगे बढ़ने के लिए जब समझ में नहीं आती है तो उसको चूज करने के लिए अगर कोई उस फील्ड में आगे है तो उससे हम क्या करते हैं, गाइडेंस लेते हैं, ठीक है ना। तो ये मोजर एंड मोजर के द्वारा डिफाइन किया गया था। अगर सही मायने में इनकी बात करें तो guidance is a term with many, it is a point of view, a group of service, a field of study which we should be required to choose one of the emphasized service would predominated, Moser and Moser के अकॉर्डिंग, ठीक है। Nature of guidance की बात करते हैं तो गाइडेंस की जो नेचर है, guidance aims at the holistic development of an individual. Holistic develop, सर्वगानिक विकास, मतलब होल डेवलपमेंट, होल विकास की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है ना। तो इसकी जो नेचर है कि guidance aims at the development of person as a whole, यानी गाइडेंस का जो एम्स होता है किसी भी पर्सन का कोई पार्टिकुलर, कोई इंडिविजुअल डेवलपमेंट की बात नहीं करता, उसका होल डेवलपमेंट पर क्या करता है, बात करता है। यानी गाइडेंस जो होता है पूरी उसकी डेवलपमेंट, पूरी डेवलपमेंट हो, उसका होल डेवलपमेंट हो, उससे रिलेटेड गाइड किया जाता है। तो गाइडेंस का सिर्फ ये एम नहीं होता कि सिर्फ एकेडमिक से अचीविंग हो, एकेडमिक में अच्छा परफॉर्मेंस हो, नहीं।
Excellence for an individual, it focus उसके एकेडमिक के साथ साथ गाइडेंस करने का मतलब है कि एकेडमिक के साथ साथ उसकी फिजिकली, सोशली और जो मेंटली डेवलपमेंट हो बच्चे के अंदर जिसको आप गाइड कर रहे हो उसकी इन सारे होलिस्टिक डेवलपमेंट की बात करती है, ठीक है ना। नेक्स्ट पॉइंट है guidance recognise the individuality of the every person. जो गाइडेंस जो है ये रिकॉग्नाइज करता है इंडिविजुअली, जो प्रत्येक इंडिविजुअली जो पर्सन होते हैं हर एक पर्सन की रिकॉग्नाइज करता है। तो एम्फेसाइज करता है, guidance emphasize the fact that every person need to be show respect as the dignity of an individual is supreme. तो कोई भी समाज में अपने आप को अपने प्रतिष्ठा, अपने मान सम्मान को बनाए रखना चाहता है या पाना चाहता है, तो है ना, तो इसलिए गाइडेंस जो होता है वो, वो करता है उसको उस सेक्टर में बढ़ने के लिए, उस तरह का डिग्निटी पाने के लिए, उसे अच्छे समाज में बनने के लिए गाइड करता है, ठीक है ना। अगर हम बात करें दूसरे वर्ड में कि गाइडेंस कैसे रिकॉग्नाइज करता है इंडिविजुअलिटी ऑफ पर्सन्स को, गाइडेंस ये कहता है कि भाई आप खुद को रिस्पेक्ट करो और दूसरे को भी रिस्पेक्ट करो, है ना, किसी को हर्ट नहीं करो, चाहे कोई भी सेक्स हो, चाहे कोई भी जेंडर्स हो, है ना, उन सारे, चाहे कोई भी एज से बिलोंग करता है, सबको क्या करना है, उनको आ, मतलब रिस्पेक्ट करनी है, ठीक है ना, रिस्पेक्ट करनी है और डिग्निटी, उनको मान सम्मान देनी है ताकि आपकी भी मान सम्मान क्या हो, मिले, ठीक है ना। सेकंड जो इसका नेचर है, guidance manoeuvres individual processes. Guidance आपके बिहेवियर को कंट्रोल करने में भी क्या करता है, हेल्प करता है। जैसे कि behaviour like likes, dislike, weakness जो आपके अंदर पॉइंट होती है, उन सारे चीज़ों को स्ट्रांगनेस में चेंज करने में गाइड गाइडेंस क्या करता है, बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। यानी आप कैसे, आपकी बिहेवियर, आपको बिहेवियर को पॉजिटिव एक वे देता है, पॉजिटिव वे देता है, आपकी डिसलाइक, लाइक और वीकनेस को क्या करता है, प्रोसेस करने में, उसे हेल्प करने में गाइडेंस हेल्प करता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है guidance is based on cooperation. Guidance जो है किसके बेस पर, कॉपरेशन। मतलब गाइडेंस ये करता है कि भाई आप एक हेल्पिंग नेचर, आपके अंदर कैसा नेचर होनी चाहिए, एक हेल्पिंग नेचर, अगर नहीं भी है तो उस तरीके का हेल्पिंग नेचर बनाने में गाइडेंस आपको मदद करता है, ठीक है ना, ताकि आप एक दूसरे को क्या कर सको, कोऑपरेट कर सको, किसी भी किसी को प्रॉब्लम्स है सीकिंग तो उन्हें हेल्प कर सको, है ना। यानी you are always ready to cooperate with the one providing help for the best result. आप हमेशा रेडी रहो किसी को हेल्प करने के लिए, और हमेशा हेल्प करोगे तो आपको भी हेल्प मिलेगी। इस तरह का गाइडेंस आपको एक परामर्श, एक मार्गदर्शन देती है, ठीक है ना।
गाइडेंस जो होता है is a continuous, एक कंटिन्यूअस एंड सिक्वेंशियल प्रोसेस, यानी कंटिन्यूअस चलने वाली मार्गदर्शन होती है और एक सिक्वेंशियल प्रोसेस होता है। कैसा प्रोसेस होता है? सिक्वेंशियल प्रोसेस होता है। इसमें मतलब कहने का मतलब कि आपको गोल को अचीव करने में गाइडेंस काफ़ी ज़्यादा आपका आपको इंडिविजुअली हेल्प करता है। इसका मेन एम ही होता है कि आपकी गोल को अचीव करने में हेल्प करे, आपकी ओवरऑल डेवलपमेंट को आ, मतलब ओवरऑल डेवलपमेंट हो, इस तरह का गाइडेंस होनी चाहिए, है ना। और गाइडेंस सबसे बड़ी चीज़ होती है कि गाइडेंस जो होता है ये कहाँ से स्टार्ट होता है? घर से स्टार्ट होता है, फिर उसके बाद स्कूल में शिफ्ट कर जाता है, फिर उसके बाद कम्युनिटी, जब आप बड़े होते हैं मैच्योरिटी आती है तो समाज, कम्युनिटी, नेबर्स, इन सारे के बीच में रहना होता है। तो इस तरीके से आपको गाइडेंस फिर वहाँ से मिलना स्टार्ट हो जाती है। तो पहला घर से स्टार्ट होगा, स्कूल, फिर उसके बाद शिफ्ट कहाँ कर जाएगा? कम्युनिटी में शिफ्ट कर जाएगा। इस तरह से गाइडेंस हमेशा टिल डेथ, यानी हम लोग मरने दम तक, दम से पहले तक क्या करता है, ये चलते रहता है, ठीक है ना। तो आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है मुझे बताएंगे कमेंट करके, ठीक है ना। और इस वीडियो का अगर complete P D F notes format में चाहिए, पीडीएफ फॉर्मेट में चाहिए, तो आप मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दूंगा उसको क्लिक करेंगे और वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। अब ये बात आती है कि गाइडेंस क्यों जरूरी है, आखिर गाइडेंस क्यों करनी चाहिए। तो कुछ ऐसे रीजंस होते हैं इसलिए गाइडेंस की जरूरत पड़ता है। पहला, ये आपको गाइडेंस ये प्रमोट यानी सेल्फ अंडरस्टैंडिंग को प्रमोट करने में और सेल्फ डायरेक्शन को प्रमोट करने में हेल्प करता है। उसको आ, समझ समझ को बढ़ाने में, समझ या फिर कह सकते हैं एक डायरेक्शन, एक रास्ता दिखाने में हेल्प करने में एक गाइडेंस की ज़रूरत होती है। दूसरा, अगर हम बात करें गाइडेंस की ज़रूरत को, तो it promote optimal development of an individual, है ना, ऑफ एन इंडिविजुअल यानी इंडिविजुअल हॉलिस्टिक, ऑप्टिमल, यहाँ पर हॉलिस्टिक डेवलपमेंट की बात होती है कि आपका विकास हॉलिस्टिक हो, इस वजह से भी गाइडेंस की ज़रूरत होती है। ये गाइडेंस एकेडमिक ग्रोथ, आपकी अगर एकेडमिक ग्रोथ नहीं हो पा रही है, आपकी एकेडमिक डेवलपमेंट नहीं हो पा रही है, तो उसको डेवलप करने के लिए, उसको ग्रोथ करने के लिए गाइडेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, ठीक है ना। It helps an individual solve different problem, जो अलग अलग हमारे लाइफ में जो प्रॉब्लम्स होती है इंडिविजुअली, उसको सॉल्व करने में गाइडेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वोकेशनल चॉइस, आपको आगे वोकेशनल, जैसे कि कोई भी सब्जेक्ट वोकेशनली आप चूज करना चाहते हैं, जिस बेस पर आपको नौकरियां मिलती है जल्दी, क्विक वोकेशनल जो सब्जेक्ट्स होते हैं जिससे करने के बाद जॉब जल्दी हमें प्राइवेट फॉर्म में या फिर सरकारी फॉर्म में क्या होती है, नौकरी ज़्यादा मिलती है। इसलिए जैसे कि इंजीनियरिंग, बीटेक, बी, फिर उसके बाद Bachelor in computer education, B C A. तो इस तरीके से जो होता है आ, आपको वोकेशनल में चूज करने में हेल्प करता है guidance. Guidance it promote social as well as personal adjustment, यानी सोसाइटी में या फिर पर्सनल एडजस्टमेंट करने में गाइडेंस काफ़ी ज़्यादा क्या करता है, हेल्प करता है। It promote better family life, अपनी फैमिली लाइफ को बेटर करने में गाइडेंस बहुत ज़्यादा होता है। हम लोग कभी भी कभी डिप्रेशन में चले जाते हैं तो उसमें सही तरीके से डिप्रेशन में नहीं जाएं, डिप्रेशन से बाहर निकालने के लिए क्या करता है गाइडेंस, काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। हमारे फैमिली लाइफ को बेटर करने में गाइडेंस बहुत हेल्प करता है। और ये ऑप्टिमल यूजेज ऑफ रिसोर्सेज है ना, it promote optimal usage of resource, जो रिसोर्स होता है उस चीज़ों को सही तरीके से यूज किया जाए और उसका सही यूटिलाइजेशन हो, और फालतू एग्जॉस्ट यानी किसी भी नेचुरल चीज़ों को ज़्यादा एग्जॉस्ट फालतू का ना करें, इस तरह का गाइडेंस कर, को गाइडेंस क्या करता है, हेल्प करता है, ठीक है ना। It promote national development, national development यानी हम हम अपने नेशनलिज्म की जो भावना अंदर फीलिंग डेवलपमेंट करने में भी गाइडेंस क्या करता है, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है, ठीक है। Scope of guidance, तो Scope of guidance में जो होता है कि गाइडेंस जो होता है एक ही गाइडेंस सबके लिए आ, आ, हो ऐसा नहीं होता है कि अगर एक गाइडेंस अगर किसी को हम बता रहे हैं उनके लिए तो वो सबके पर लागू हो ऐसा नहीं होता। सबके लिए इंडिविजुअली जो अलग अलग एक्टिविटी होता है, ठीक है ना। लेकिन एक चीज़ है कि कंटिन्यूअस प्रोसेस है ये गाइडेंस जो होता है, ऐसा नहीं है कि आज गाइड कर दिए तो फिर आने वाला डेट में आपको गाइडेंस की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा, ऐसा नहीं है। आपको गाइडेंस हमेशा गाइडेंस की ज़रूरत होती है, मार्गदर्शन की हमेशा ज़रूरत पड़ती है। और ये it cover the whole spectrum of life, ठीक है ना। ये जो मतलब लाइफ से रिलेटेड जो होता है, लाइफ में हमारा जो पूरी लाइफ जो चलती है उसमें गाइडेंस की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। और गाइडेंस जो होता है एज अ कवर की तरह काम करता है, ठीक है ना। ये हमारे डेथ यानी सॉरी बर्थ से स्टार्ट होता है और कब तक चलते रहता है, डेथ तक चलते रहता है, ठीक है ना। तो अब Scope of guidance में हम पहले डिस्कस करेंगे पर्सनल गाइडेंस, है ना। जैसे कि सोशल प्रॉब्लम, जो इंडिविजुअल प्रॉब्लम इस तरह का जो प्रॉब्लम्स होती है, जो पर्सनल जो प्रॉब्लम्स होती है, पर्सनल अगर किसी चीज़ को गाइड करना है, उसको रिमेडियल सुधारना है, रिसॉल्व करना है, तो उसको पर्सनल में डाल देंगे, वो स्कोप है। एजुकेशनल एजुकेशनल से रिलेटेड कोई भी अगर प्रॉब्लम या कोई मार्गदर्शन चाहिए, है ना, इंडिविजुअली, तो उसको सुधार करना हो या फिर सोल्यूशन चाहिए एजुकेशनल में, तो एजुकेशनल गाइडेंस होगा, Scope of guidance में एजुकेशनल पार्ट। वोकेशनल प्रॉब्लम, अगर आपको हेल्पिंग चाहिए आ, किसी भी इंडिविजुअल वोकेशनल कोर्स को चूज करने में, है ना, कोई भी वोकेशनल या फिर कोई भी अच्छे सब्जेक्ट को चूज करने में आपको हेल्प चाहिए, उसकी प्रोफिशिएंसी एक्वायर करने में हेल्प चाहिए, उसको कौन कैसे पढ़ना है इसमें हेल्प चाहिए, तो वोकेशनल प्रॉब्लम में डाल देंगे। अप्राइजल ऑफ इंडिविजुअल की अगर बात करें, है ना, अप्राइजल जैसे कि आप मान लेते हैं कि development student appraisal is an important aspect of guidance, the student to develop the potential to the maximum, यानी जो एबिलिटी है बच्चे के अंदर में आ, आ, जो पढ़ने की एबिलिटी उसमें ज़्यादा से ज़्यादा पोटेंशियल, ज़्यादा से ज़्यादा क्रिएटिविटी को डेवलप करने में हेल्प करता है, अप्राइजल ऑफ इंडिविजुअल में डाल दोगे। Counselling, after making appraisal through various test और नॉन टेस्ट टेक्निक के थ्रू क्या करेंगे आप, guidance work provide counselling to the counsellor, है ना। जैसे कि आप काउंसलिंग की अगर बात करें, आपकी वीक पॉइंट आपका जो होता है, आपकी पर्सनालिटी अगर आ, सही नहीं है, वीकनेस है, तो इस सारी चीज़ों को स्ट्रॉन्ग करने में, आपकी पर्सनालिटी को इम्प्रूव करने में हेल्प करता है काउंसलर, ठीक है ना। एज अ ठीक है वेरियर ऑपरेटिंग आपको एक प्रकार का इन्वायरमेंट प्रोवाइड करेगा, आपको सपोर्ट करेगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार का जो होता है आपका काउंसलिंग होगा। सेकंड जो होता है प्लेसमेंट। प्लेसमेंट में अगर हम बात करें तो जब भी आप प्लेसमेंट, जब आप कुछ कोर्स कर लेते हो तो आपको एक काउंसलर के थ्रू या फिर कह सकते हैं कि वहाँ पर प्लेसमेंट में किस तरह से आपको बिहेव करनी है, कैसे किस टाइप का प्लेसमेंट में आपको जाना चाहिए, तो ये भी आपको गाइडेंस काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, ठीक है। Follow up the research, follow up and research में क्या होता है कि जैसे कि इस पर बात करते किसी भी सेक्टर को से रिलेटेड, जैसे चाहे जो भी सेक्टर में आप जाना चाहते हो तो पहले आप उसको रिसर्च करते हो, फिर जानते हो, फिर समझ नहीं आती है तो फिर किसी से क्या करते हो, गाइड लेते हो। तो ये भी ज़्यादा होता है फॉलो अप एंड रिसर्च, यानी आप पहले फॉलो करते हो, फिर रिसर्च करते हो, फिर उसके बाद गाइड करते हो। यानी गाइडेंस के थ्रू मान लीजिए कोई बताता है कि इस फील्ड में जाना चाहिए तो फिर उसको आप रिसर्च करते हो कि वो फील्ड कैसा है, है ना, तो फिर उसके बाद फिर से गाइड लेते हो, किसी से गाइडेंस मांगते हो, है ना, या फिर किसी को गाइड करते हो। तो इस प्रकार से फॉलो अप रिसर्च में, ठीक है ना, पहले चीज़ों को समझोगे और फिर उसको फॉलो करोगे, ठीक है ना। नेक्स्ट हम बात अब हम बात करेंगे नीड ऑफ गाइडेंस का। तो नीड ऑफ गाइडेंस मेनली हम चार पार्टों में डिवाइड कर दिए हैं, ठीक है ना। फिलोसफिकल बेसिस पर क्या नीड है गाइडेंस की, साइकोलॉजिकल बेसिस पर क्या नीड है गाइडेंस की, एजुकेशनल बेसिस पर क्या नीड है गाइडेंस की, सोशल पॉलिटिकल बेसिस पर क्या नीड है गाइडेंस की, सारी चीज़ों को हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। फिलोसफिकल का यहाँ पर जैसे कि कोई भी इनहेरिएंट यानी कोई भी ह्यूमन बींग्स, कोई भी जो भी ह्यूमन बींग्स, ह्यूमन लाइफ जो होता है वो शुरू से यानी जब जन्म लेता है तब से उसकी क्या होती है, एक इनएडिक्वेट कह सकते हैं कि गाइडेंस की ज़रूरत होती है। विदाउट गाइडेंस आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो कि उसका लाइफ है, यानी उसकी life it is the complete full of guidance. किसी भी लाइफ का बात करें, ह्यूमन की लाइफ की मैं जनरली बात कर रहा हूँ, है ना, तो वो गाइडेंस एक सेटिस्फैक्शन है या नहीं है इस पर भी डिपेंड करता है, सॉरी।
डिपेंड करता है। तो एक स्टेज होता है, यानी जो स्टेज शुरू से जो हम लोग बच्चे का जब जन्म होता है तो उसका कंप्लीट टिल डेथ उसको गाइडेंस की ज़रूरत होती है। कह सकते हैं वो लाइफ में बहुत सारे लोगों से क्या करता है, परामर्श लेता है, मार्गदर्शन लेता है, और उसमें किसके किसके गाइडेंस ज़्यादा सेटिस्फैक्शन है, है ना। तो इस प्रकार से वो फिलोसफिकल बेसिस में हम क्या कर सकते हैं, इसकी ज़रूरत को डाल सकते हैं। साइकोलॉजिकल बेसिस में क्या हो सकता है कि एवरी इंडिविजुअल पर्सन यूनिक चीज़ें होती है, सेंस हो चाहे मतलब कुछ उसमें कुछ अलग करने की कैपेबिलिटी होती है, ठीक है ना। कैपेबिलिटी होती है, इंटेलिजेंसी की बात करें, एप्टीट्यूड की बात करें, इंस्टिंक्ट की बात करें, इमोशनल सेंसिटिव की बात करें, सब पर्सन में वैरी करता है, अलग अलग होता है, ठीक है ना। तो whatever be is a potentiality the society has a responsibility. अब उस सारे कैपेबिलिटी को, इंटेलिजेंसी को, एप्टीट्यूड को, इंस्टिंक्ट को कैसे सोसाइटी में यूटिलाइज करना है, है ना, तो इन सारी चीज़ों को भी क्या करते हैं, गाइडेंस हेल्प करता है। कैसे आप समाज की रिस्पॉन्सिबल को रिस्पॉन्सिबिलिटी टेक करते हो, है ना, उसकी ऑप्टिमम लेवल। गाइडेंस जो होता है एक मोर पॉजिटिव रोल को अचीव करने में, पॉजिटिव रोल को प्ले करने में, गोल को अचीव करने में ये आपको हेल्प करता है। जो आपके अंदर जो यूनिक थिंग्स है, यूनिक सेंस है, उन सारे चीज़ों को अच्छे तरीके से सही जगह पर यूटिलाइज करने में, सही जगह पर यूज करने में आपको क्या करता है, हेल्प करता है। तो ये साइकोलॉजिकल बेसिस पर हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। एजुकेशनल बेसिस पर हम बात करें तो एजुकेशनल से related personality, social responsibility, intelligence of citizens की अगर हम बात करें तो uh, उस सारे हेल्प uh, करता है आपको। एजुकेशनल बेस पर हम क्या करते हैं, गाइडेंस को डिवाइड कर देते हैं। एजुकेशन आपको समाज में, आपकी कम्युनिटी में एक लीडरशिप, एक लीड करने की मौका देता है, अपॉर्चुनिटी देती है, जिम्मेवारी, सोसाइटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकअप करने को कहा जाता है। तो इस तरह का आपको गाइड किया जाएगा। तो ये इस प्रकार का जो भी गाइडेंस हो एजुकेशनल बेसिस पर हो, जैसे कि आपका प्रिपेयरिंग इंडिविजुअल फॉर सिटीजन्स, एक नए अच्छे नागरिक बनने में आपको हेल्प करना है ना, कैसे आपको अच्छे नागरिक बनना चाहिए, ये सब चीज़ें गाइडेंस आपको एजुकेशनल बेसिस पर होगा। इंडिविजुअल गुड लाइफ, कैसे अपनी लाइफ को अच्छा करना है। प्रिपेयरिंग इंडिविजुअल फॉर कैरियर और वोकेशन, कैसे एक अच्छा प्रिपरेशन कर सकते हैं, कैरियर को चूज कर सकते हैं और उस कैरियर को चूज करके एक अच्छा सही मार्गदर्शन, सही डायरेक्शन में आप जा सकते हैं। तो इस प्रकार के सारे चीज़ों को आप क्या कर सकते हैं, एजुकेशनल बेसिस के गाइडेंस में आप डाल सकते हैं। सोशियो पॉलिटिकल बेसिस पर अगर हम बात करें तो सोशियो पॉलिटिकल बेसिस पर गाइडेंस की कि हर एक हर एक पर्सन को इंडिविजुअली फ्रीडम फ्रीडम देनी चाहिए। फ्रीडम ऑफ इंटरेस्ट की बात हो रही है कि उसकी इंटरेस्ट क्या है, उसे आज़ादी दो, उसके अनुसार उसके जो जो बड़े सोसाइटी में जो अब इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग कोई काम करेगा तो वो बेस्ट करेगा, ठीक है ना। तो डेमोक्रेसी जो होता है, जो हमारे इंडिया की अगर बात करते हैं, यहाँ डेमोक्रेसी है, सारे पर्सन्स को एक इंडिविजुअली राइट्स मिला है कि वो अपने आप को रीशेप कर सके, रिकंस्ट्रक्ट कर सके, थिंक कर सके, चाहे वो वुमेन्स हो चाहे मेन हो, है ना। तो उन्हें जैसे कि गाइडेंस के थ्रू क्या किया जाता है कि स्कूल या कॉलेजेस में आ, आ, मतलब उन्हें आगे बढ़ने का मौका दिया जाता है, अपॉर्चुनिटी दिया जाती है, फैसिलिट किया जाता है। फैसिलिट का मतलब आकर्षित की जाती है, है ना। चेंजेस मतलब जो जो कह सकते हैं जो पुरानी सोच है, स्टीरियोटाइप सोच है, थॉट है, उस सारे चीज़ों को चेंज करने में गाइडेंस क्या करता है, हेल्प करता है आपको, चाहे स्कूल हो, कॉलेजेस हो या सोसाइटी के किसी भी पार्ट में, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं ऑब्जेक्टिव ऑफ गाइडेंस का। हम ऑब्जेक्टिव ऑफ गाइडेंस को तीन स्टेज में बांटेंगे, primary education stage, secondary education stage और हायर लेवल एजुकेशन स्टेज में। तो पहला हम डिस्कस करेंगे प्राइमरी एजुकेशन स्टेज क्या है, इसको देखते हैं, ठीक है ना। तो it assist the student, assist मतलब हेल्प करना, स्टूडेंट को हेल्प करता है developing better attitude towards school activity, है ना। स्कूल एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करने या फिर उस एक्टिविटी में अच्छा करने में करने के लिए हेल्प करने में आपको गाइडेंस काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। Enable the child children to adapt the school tradition and regulation of the school, है ना। इनेबल चाइल्ड को जो स्कूल की जो ट्रेडिशंस है, रेगुलेशंस है स्कूल का, उसको अडॉप्ट करने में, उसके अकॉर्डिंग चलने में क्या करता है, हेल्प करता है गाइडेंस। It assist यानी जो गाइडेंस होता है असिस्ट करता है student developing the physical and emotional stability balance manner. School में बच्चा अपने अपने आप को कैसे फिजिकली और इमोशनल को बैलेंस कर सके, बैलेंस को मेंटेन करके रखे, इस सब चीज़ों में भी क्या करता है गाइडेंस प्राइमरी स्टेजेस पर हेल्प करता है, ठीक है। It enable the students identify their problem, है ना। बच्चों को ये अपॉर्चुनिटी देता है कि अपनी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करो regarding adjustment with the school environment. किस अकॉर्डिंग, जब आप इस स्कूल एनवायरनमेंट में जो आप एडजस्ट कर रहे हो, नहीं कर पा रहे हो, तो गाइडेंस गाइड करके आपको बताएगा कि आप कैसे एडजस्ट करना है, कैसे अपने आप को अपनी प्रॉब्लम को सुधारना है, अपनी प्रॉब्लम को फाइंड आउट करना है और उसको टैकल करना है, उसको सुधारना है। To make the student independent, guidance ये भी हेल्प करता है प्राइमरी लेवल पर कि बच्चे इंडिपेंडेंटली अपने आप को बना सके। It ensure cooperation among the student, एक दूसरे को कैसे कॉपरेट कर सके भी। And it facilitate the transition student from primary to high school. ये जो स्टेज कैसे आप प्राइमरी लेवल से हाई स्कूल के ओर कैसे मूव करते हो, मूव करने के बाद क्या करना है, क्योंकि आपको पता है ये ट्रांजिशन एज होता है। ट्रांजिशन एज का मतलब चेंजिंग पॉइंट होता है, ठीक है ना। It provide information to the children regarding high school. Guidance करते समय जो हाई स्कूल में जब बच्चा जाता है उससे पहले बच्चों को एक प्रकार का क्या करता है, गाइड किया जाता है कि हाई आगे का जो जर्नी है आपको कैसा रहेगा, हाई स्कूल आपका कैसा रहेगा, इन सारी चीज़ों पर भी बच्चों को बताया जाता है प्राइमरी लेवल पर, ठीक है। अब सेकेंडरी स्टेज पर अगर गाइडेंस की बात करें तो इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है, गाइडेंस का जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है, familiarise the student with their school, school के साथ अच्छा uh, एक सेटअप, एक रिलेशनशिप अच्छा स्थापित कर सके, उस इन्वायरमेंट में अपने आप को uh, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सके और कोऑपरेट विद their classmate, अपने क्लासमेट के साथ कोऑपरेट हो, इस तरीके का गाइडेंस होनी चाहिए सेकेंडरी लेवल में। Enable the students to critically analyse the subject option and to help the choose the best according to their aptitude, है ना। बच्चे के अंदर में ये भी एक uh, अच्छा गाइडेंस uh, मतलब टीचर्स को या फिर जो भी पेरेंट्स हैं उनको गाइडेंस करनी चाहिए कि बच्चे के अंदर में कोई भी सब्जेक्ट को चूज करने में आ, उन्हें एक अपॉर्चुनिटी दिया जाए, उन्हें मौका दिया जाए ताकि वो चूज कर सके और बेस्ट कर सके अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। It encourage, और कौन सा सब्जेक्ट चूज करना चाहिए उन्हें ये भी आपको बताना चाहिए कि सब्जेक्ट की क्या इंपॉर्टेंसी है, इन सारे चीज़ों को सेकेंडरी स्टेज में बताना है। It encourage the student to participate in co curricular activity, बच्चों को इनकरेज करना है को करिकुलर एक्टिविटी में, को करिकुलर मतलब गेम में, पेंटिंग में, इस तरह से आर्ट एंड क्राफ्ट में बच्चों को पार्टिसिपेट करने के लिए हेल्प करना है according to their skill set of their overall development. To meet the individual and social need of adolescent, ठीक है ना। तो बच्चों के अंदर में इंडिविजुअली और सोशल नीड को डेवलप करना है गाइडेंस करके कि क्या क्या सोशल नीड ज़रूरत है, क्यों सोशल नीड की ज़रूरत होती है और क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, इन सारी चीज़ों को भी बच्चों को मार्गदर्शन करना, बताना है। To ensure that the student grow a healthy environment and have a healthy mind and body, बच्चे में कैसे एक इन्वायरमेंट हेल्दी हो, कैसे उसकी माइंड डेवलप हो, कैसा हो उसका बॉडी फिटनेस हो, इन सारे चीज़ों को भी गाइड करना है, मार्गदर्शन करना है बच्चों के अंदर ताकि अपने माइंड को, अपने आप को हेल्दी इन्वायरमेंट में डेवलप कर सके। Guidance endeavours to create an environment feasible for the healthy growth and development of the student. Guidance जो होता है एक हेल्प करता है अच्छा इन्वायरमेंट को क्रिएट करने में, डेवलप करने में, ठीक है ना, स्टूडेंट को। एंड the last, आज आज की जो टॉपिक है इसमें बात करेंगे हायर लेवल में कैसे क्या गाइडेंस होनी चाहिए बच्चों, जो इसका जो मेंस होता है हायर लेवल पर आ, कि inform the student about the process of admission to college and university. University आप मान लेते हैं कि अब हायर लेवल पर बच्चे जाएंगे तो क्या क्या प्रोसेस होती है कॉलेज में जाने के बाद, यूनिवर्सिटी में जाने के बाद, उसके बाद आप कैसे रहेंगे, क्या क्या करेंगे, बच्चों को आ, क्या करना है वहाँ पर रहकर, तो इस तरह का जो गाइडेंस होनी चाहिए है ना हायर लेवल पर। It provide information to student about the co curricular activity. Co curricular activity को लेकर स्टूडेंट को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी चाहिए, कैसे उन लोगों को पार्टिसिपेट करने के लिए कॉलेज और यूनिवर्सिटी लेवल पर क्या क्या करना चाहिए कोई भी को करिकुलर एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करने के लिए, ये सारी चीज़ें भी गाइडेंस बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है ना। It aims to help student choose subject and program that can help them build a bright future. बच्चों के उन सारे सब्जेक्ट को चूज करने में भी हेल्प करना चाहिए जो बच्चे की इंटरेस्ट हो, बच्चों को कौन सा सब्जेक्ट उनकी ब्राइट फ्यूचर में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, किस सब्जेक्ट की डिमांड रिक्वायरमेंट प्रेजेंट सिनारियो में है, उस हिसाब से बच्चों को सब्जेक्ट चूज करने के लिए प्रेफर करना चाहिए, ठीक है।
ताकि उनके कैरियर अच्छी से अच्छी बिल्ड हो सके। Guidance aim to help the student get vocational advice so that the student can choose a career for themselves. It aims to develop environment conducive to the educational and social need of the student. बच्चे के अंदर में सोशल कोऑपरेशन की फीलिंग, क्लासमेट कोऑपरेशन की फीलिंग को भी डेवलप करने के लिए हेल्प करनी चाहिए। आगे सोसाइटी में किस तरह का प्रॉब्लम्स आएगा और कैसे सोशल इन्वायरमेंट के साथ आपको एडजस्ट करके रहना है, इन सारी चीज़ों को भी हेल्प, इन सारी चीज़ों के, के लिए भी बताना चाहिए बच्चों को। तो ये सारी चीज़ें गाइडेंस हो गया कि आप कैसे बच्चों को हैंडल करते हो, गाइड करते हो किसी चीज़ के लिए। तो गाइडेंस में ये सारी चीज़ें थी। तो I hope ये वीडियो अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं। आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि B.Ed के में ये पूछा जाता है और B.Ed सारे यूनिवर्सिटी में guidance and counselling important role play करता है। तो वीडियो पसंद आया तो आप लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। Bye bye, have a good day.